हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, TATA POWER के शेयर होल्डर के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ आते देखने को मिल रही है और उसी के साथ दोस्तों जो कंपनी बोनस देने जा रही है उसका भी जो रिकॉर्ड डेट है, एक्स डेट है, वो सामने आते हमें देखने को मिल रहा है। मतलब दोस्तों इन दोनों ही कंपनी के शेयर होल्डर के लिए ये बहुत बड़ी न्यूज़ अभी सामने आ रही है। तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले TATA POWER का परफॉर्मेंस। अब आप देख सकते हो कि TATA POWER किस प्रकार से अभी परफॉर्मेंस दे रहा है मार्केट में। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हो चुकी है, ठीक है, फिर भी स्टॉक ने दोस्तों अभी तक दो सौ रुपये का लेवल नहीं ब्रेक किया है, क्योंकि दोस्तों दो सौ रुपये का बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है ये TATA POWER का, ये थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अगर दोस्तों दो सौ रुपये का लेवल नीचे के साइड ब्रेक होता है तो थोड़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को स्टॉक में मिल सकती है। अगर दो सौ रुपये का लेवल ब्रेक नहीं होता है दोस्तों और मार्केट रिकवर कर लेता है तो TATA POWER में बहुत तेज़ी से दोस्तों रिकवरी जरूर आएगी। इस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो परफॉर्मेंस आज का हम देख लेते हैं। आज आप देख सकते हो हल्की मतलब एक परसेंट की तेज़ी के साथ स्टॉक दो सौ ग्यारह रुपये अस्सी पैसे पे क्लोज हुआ है। उसके साथ ही आप देख सकते हो दो सौ नौ रुपये अस्सी पैसे का प्रीवियस क्लोज था, ठीक है। सेम प्राइस पे ये ओपन हुआ, हाई लगाया दो सौ तेरह रुपये पंचानवे पैसे और लो लगाया दो सौ सात रुपये पाँच पैसे का। बहुत अच्छा हमें यहाँ पर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है स्टॉक में। उसके साथ ही ओवरऑल का परफॉर्मेंस तो आप लोगों को पता ही है कि TATA POWER का कितना शानदार हमें देखने को मिल रहा है। अब चलते हैं दोस्तों, TATA POWER का जो न्यूज़ आ रहा है सबसे पहले उसको कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिजनेस स्टैंडर्ड की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। टाइम फ्रेम देखिए कब का है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, TATA POWER to buy coal, coal मतलब दोस्तों कोयला, ठीक है, कितने का, बारह हजार करोड़ का, कहाँ से, इंडोनेशिया की माइन से, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस तक। मतलब दोस्तों इंडोनेशिया की माइन से फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस तक बारह हज़ार करोड़ का कॉल परचेज करेगा कौन, TATA POWER। अब आप बोलोगे कि इस न्यूज़ में क्या खासियत है। देखिए TATA POWER पावर इंडस्ट्री से बिलोंग करती है कंपनी, ठीक है, तो कोल का उपयोग वहीं पर होगा। मतलब दोस्तों सीधे तौर पे हम ये समझ सकते हैं इस डील से, ठीक है, कि TATA POWER का जो बिजनेस है वो किस प्रकार से मार्केट में रन कर रहा है। देखिए स्टॉक में गिरावट आई उसको छोड़ दीजिए, स्टॉक तो मार्केट के पीछे गिर रहा है, लेकिन बिजनेस किस प्रकार से रन कर रहा है TATA POWER का ये देखिए, ठीक है। TATA POWER का पुराना बिजनेस है पावर का, पावर सप्लाई करना, जो इलेक्ट्रिसिटी है वो सप्लाई करना, लेकिन अभी जो नए काम इसने चालू किए सोलर प्रोजेक्ट वाले, ठीक है, ग्री ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी, साथ में दोस्तों रिन्यूएबल एनर्जी, इलेक्ट्रिक व्हीकल वाला जो काम चालू वो किया है उससे बहुत ज़्यादा इसको फ़ायदा मिला है, ठीक है। तो हम ये समझ सकते हैं कि 12,000 करोड़ का दोस्तों ये छोटा मोटा पेमेंट नहीं, ये बहुत बड़ा पेमेंट है। और इतना कॉल दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 2023 तक परचेस करेगा तो हम समझ सकते हैं कि दोस्तों कितना एरिया TATA POWER के अंडर में होगा पावर सप्लाई करती समय। आप ये यहाँ पर अनुमान लगा सकते हो। नीचे और भी काफ़ी बड़ा न्यूज़ हमें देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो, वीडियो को पोस्ट करके उसको पूरा रीड भी कर सकते हो, ठीक है। उसके साथ ही TATA POWER का छोटा सा हम टेक्निकल एनालिसिस भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो TATA POWER का परफॉर्मेंस। डेली कैंडल मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है। देखिए सबसे बड़ा लेवल ऊपर के साइड में अगर देखें तो दो सौ चालीस रुपये का है, ठीक है। बीच में दोस्तों दो सौ बीस रुपये का है और नीचे सबसे दो सौ रुपये का है, ठीक है। मतलब दो सौ बीस रुपये का लेवल अभी इसने ब्रेक कर दिया है, ठीक है। देखते हैं दो सौ रुपये का लेवल ब्रेक होगा कि नहीं, ठीक है। दो सौ बीस रुपये का इसलिए लेवल इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बार यहाँ पर दोस्तों स्टॉक क्या कर चुका है, सपोर्ट बना चुका है। स्टॉक को अगर ऊपर जाना होगा दोस्तों तो जो दो सौ साठ रुपये का लेवल, सबसे पहले तो दो सौ चालीस रुपये का लेवल काफ़ी कॉन्फिडेंस से ब्रेक करना होगा ऊपर के साइड में। उसके बाद आएगा सामने दो सौ साठ रुपये का लेवल, ठीक है। दो सौ साठ रुपये का लेवल ऊपर के साइड में जैसे ही इसने ब्रेक किया हमें एक नया ऊंचाई देखने को स्टॉक में मिल सकता है, ठीक है। लेकिन अगर दो सौ रुपये का लेवल नीचे के साइड ब्रेक होता है तो गिरावट कहाँ तक होगी ये नहीं बता सकते हैं, क्योंकि उस समय तेज़ी दोस्तों स्टॉक में कंटिन्यूसली आई थी जब स्टॉक एक सौ दस, एक सौ बीस रुपये से यहाँ पर चालू हुआ था तब, ठीक है। लेकिन अभी जब दो सौ साठ रुपये से लेके जो दो सौ रुपये के बीच में स्टॉक घूम रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, तो यहाँ पर हम एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि बहुत अच्छा हमें ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। ब्रेकडाउन का हम क्यों सोचें, हमारा स्टॉक हमने इन्वेस्टमेंट करके रखा है, तो हम एक पॉजिटिव माइंड के साथ दोस्तों अपडेट के, ठीक है। तो दो सौ रुपये का लेवल दोस्तों एक्सपेक्टेशन नहीं है कि ब्रेक होगा, क्योंकि मार्केट काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है, लेकिन स्टॉक में उतनी गिरावट नहीं आई है। स्टॉक दो सौ बीस रुपये के लेवल के आसपास ही अपना टाइम बिता रहा है। सबसे बढ़िया बात हमारे लिए ये है, ठीक है। तो ये कुछ लेवल जो मैंने बताए हैं उनको नोट आप जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए जो बोनस वाली कंपनी है अब उसका भी अपडेट दे देता हूँ मैं आप लोगों को। तो शुरुआत दोस्तों फंडामेंटल कंडीशन से करते हैं इस कंपनी की। देखिए पच्चीस हज़ार सात सौ इकसठ करोड़ का मार्केट कैप लेके बैठा है। पी अर्निंग रेशियो की मैं बात करता हूं तो बहत्तर दशमलव चार का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूं तो चौदह दशमलव तीन का है। रिटर्न ऑन इक्विटी आप देख सकते हो बारह दशमलव पाँच का है। साथ में आप देख सकते हो दोस्तों फेस वैल्यू, ठीक है। उसके साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हो डिविडेंड यील्ड भी कंपनी का बहुत अच्छा है, ठीक है। उसके साथ ही दोस्तों कंपनी का डीएमए टेस्टिंग करें तो ये ब्लैक रो जो है वो 50 डीएमए है, सॉरी 200 डीएमए, और जो येलो रो है ये दोस्तों 200 डीएमए है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छी तरीके से स्टॉक क्या कर रहा है, दोनों लेवल के आसपास ट्रेडिंग कर रहा है। साथ में कंपनी के अंदर कुछ अच्छी क्वालिटीज़ की अगर मैं बात करता हूँ तो एक्सपेक्टेशन है रहा कंपनी को कि मेरा क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा आएगा, ठीक है, तो हम देखेंगे किस प्रकार से आया। और कंपनी का जो मीडियन सेल्स ग्रोथ है लास्ट तीन ईयर का, वो भी बहुत अच्छा हमें देखने को मिल रहा है। और साथ में बताना चाहूँगा दोस्तों, नेगेटिव क्वालिटीज़ भी कुछ देखने को मिल रही है। तो company has a low return on equity. Last तीन साल की अगर हम बात करें तो करीबन यहाँ पर ग्यारह परसेंट तक की हमें देख सकते हैं कि गिरावट दिख रही है इक्विटी रिटर्न में, ये सब बताया जा रहा है। और डिविडेंड का पे आउट की अगर मैं बात करता हूँ तो दस परसेंट का हमें देखने को मिल रहा है लास्ट तीन साल में, ठीक है। और प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है, ठीक है, वो भी लास्ट तीन साल में कम हुई है। तो काफ़ी बड़ी बड़ी नेगेटिव क्वालिटीज़ कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। साथ में क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं, ठीक है, कि हर क्यू में किस प्रकार से कंपनी ने परफॉर्मेंस किया है। तो मार्च 2014 में आप देख सकते हो चौबीस सौ पंद्रह करोड़ की सेल्स की है, जिसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे वो भी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, ठीक है। और नेट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो वो भी बहुत जोरदार देखने को मिल रहा है। और साथ में ईपीएस भी आप देख सकते हो, बहुत इंटरेस्टिंग ईपीएस देखने को मिल रहा है। साथ में सालाना तौर का अगर परफॉर्मेंस देखें तो मार्च 2011 में पूरे साल भर में कंपनी ने नौ सौ चौवन करोड़ की सेल्स की थी, पंद्रह में बाईस सौ बत्तीस करोड़ की, बीस में छः हज़ार दो सौ बाईस करोड़ की और दोस्तों मार्च बाईस में तेरह हज़ार तीन सौ तेरह करोड़ की। उसके साथ ही नेट प्रॉफिट पे भी अगर हम नज़र डालें तो नेट प्रॉफिट भी बहुत इंटरेस्टिंग हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो कंपनी जिस तेज़ी से ग्रोथ कर रहा है वो हमारे लिए बहुत अच्छा है। कंपनी का सेल्स ग्रोथ देखिए 10 साल पहले बाईस परसेंट था, लेकिन अभी करंट में 30 परसेंट है। प्रॉफिट ग्रोथ देखिए 10 साल पहले 35 परसेंट था, लेकिन अभी करंट में तिहत्तर परसेंट है, ठीक है। उसके साथ ही अगर हम देखें कंपनी का दोस्तों यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न देख सकते हैं कि जो एफ I I है वो बहुत बड़ा स्टेक लेके बैठे हैं, डी I I भी बहुत बड़ा स्टेक लेके इसमें बैठे हैं। तो देखा जाए तो बहुत अच्छी यहाँ पर बात हमें देखने को मिल रही है। तो हम किस कंपनी की बात करें, हम दोस्तों मिंडा इंडस्ट्री लिमिटेड की बात कर रहे हैं, जो एक टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री से बिलोंग करती है और काफ़ी अच्छा मार्केट में काम कर रही है, ठीक है। तो इसका बोनस का जो अपडेट है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए मैंने बीएसई के साइट पे आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। यहाँ पर पूरा चीज़ें हमें देखने को मिलेगा। तो कॉरपोरेशन जो एक्शन होने वाला है, देखिए बोनस इशू का सबसे पहले देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक्स डेट का भी सात जुलाई दो हज़ार बाईस, ठीक है, और रिकॉर्ड डेट आठ जुलाई है। मतलब दोस्तों अगर आपको स्टॉक में बोनस के लिए अप्लाई करना है या बोनस के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो छः जुलाई तक आपको करना पड़ेगा, ठीक है, तभी आप इस बोनस के लिए एलिजिबल होंगे। उसके साथ ही सात जुलाई को दोस्तों एक्स डेट है किसका, एक रुपये पर शेयर के हिसाब से डिविडेंड का भी, मतलब डिविडेंड भी मिल रहा है दोस्तों, साथ में बोनस भी मिल रहा है एक शेयर पे एक शेयर का, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी बात हमें देखने को मिल रही है दोस्तों मिंडा इंडस्ट्री के तरफ से। अब इसका रिटर्न ऑन पैटर्न देख लेते हैं कि किस प्रकार से देखने को हमें मिल रहा है।
तो मिंडा इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो मिंडा इंडस्ट्री दोस्तों आप देख सकते हो करीबन आठ सौ तिरानवे रुपये के लगभग का स्टॉक का प्राइस है। लास्ट पाँच दिन में आप देख सकते हो स्टॉक ने सवा चार परसेंट का तेज़ी दिखाया है। एक महीने में लगभग चार परसेंट की, छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ छः महीने में लगभग पंद्रह परसेंट तक की गिरावट है। और ओवरऑल की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी और अपने शेयर होल्डर को बहुत अच्छा रिटर्न देके बैठी हुई है। तो ज़रूर दोस्तों हमें मिंडा इंडस्ट्री के ऊपर भी फोकस रखना चाहिए। और TATA POWER तो दोस्तों हमारा सबका चाहिए है। तो ये दोनों स्टॉक को मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं दोस्तों, ठीक है। दोनों के बारे में आप लोगों को अपडेट किया है। तो थोड़ा सा आप भी अपना टेक्निकल एनालिसिस करें, फंडामेंटल एनालिसिस करें और जो भी रिजल्ट निकल के आता है उसको मार्केट में एग्जीक्यूट करें दोस्तों, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा अपडेट। तो ये अपडेट आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।